श्री गणेशाय नमः। आज हम बात करेंगे सभी राशियों के बारे में और राशि रत्न कौन सा पहने, कौन सी राशि कौन सा रत्न धारण करेंगे, इस विषय में पूरी जानकारी प्राप्त करेंगे इस वीडियो से। सर्वप्रथम बात करते हैं बारह राशि होती है, जो कि मैंने इस तरीके से यहाँ पे लिखे हुए हैं। mesh हो गए, vrishabha, mithun, kark, singh, kanya, tula, vrishchik, dhanu, makar, kumbh और meen राशि। तो यहाँ वीडियो पूरी देखे, लास्ट में आज आपको ऐसे उपाय के बारे में बताऊंगा जिस उपाय को करने से आपके घर में सुख शांति धन आएगा, सौ प्रतिशत आपको लाभ प्राप्त होगा, वह उपाय बिल्कुल फ्री होगा। तो यहाँ वीडियो पूरी ज़रूर देखें, आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। तो यहाँ पे मैंने राशियों के बारे में लिखा हुआ है कि जिन लोगों की, जिन जातकों की mesh राशि है उनके राशि स्वामी है मंगल ग्रह है, तो जो mesh राशि वाले मूंगा रत्न धारण करें। vrishabha राशि, जिनके vrishabha राशि है उनके राशि स्वामी है शुक्र ग्रह, तो शुक्र ग्रह के रत्न है हीरा, जो कि ना ही पहना जाता है ना ही पहनना चाहिए, बहुत महंगा आता है और साथ में हीरा को नहीं पहनना चाहिए। तो आप ओपल पहन सकते हो या मोती धारण कर सकते हो, जिनकी vrishabha राशि है आप मोती धारण कर सकते हो। वही बात करेंगे mithun राशि, तो mithun राशि वालों के राशि स्वामी है बुध ग्रह है और जिनकी राशि mithun है वह पन्ना पहन सकते हैं। kark राशि, kark राशि के राशि स्वामी है चंद्रमा, जिन लोगों की kark राशि वो मोती धारण करें। वहीं बात करेंगे singh राशि, तो singh राशि के स्वामी होते हैं सूर्य, तो singh राशि वाले माणिक्य धारण करें। kanya राशि, kanya राशि के स्वामी बुध ग्रह है जो कि पन्ना धारण करें। तो यहाँ पे मैंने mithun राशि वाले भी पन्ना धारण करें और kanya राशि वाले भी पन्ना धारण करें। वहीं बात करेंगे स्वाति राशि tula राशि, तो जिन लोगों की tula राशि उनके राशि स्वामी है शुक्र ग्रह, तो वहाँ पे ओपल या मोती धारण करें। आठवीं राशि होती है vrishchik राशि, जिन लोगों की vrishchik राशि है वो उनके राशि स्वामी है मंगल ग्रह, तो आप यहाँ पे मूंगा धारण करें। dhanu राशि, तो dhanu राशि के राशि स्वामी है बृहस्पति, तो dhanu राशि वाले पुखराज धारण करें। makar, makar राशि वालों के राशि स्वामी है शनिदेव, तो आप जिन लोगों की makar राशि है तो वह लोहा का छल्ला धारण करें या नीलम धारण कर सकते हैं। kumbh राशि वाले, kumbh राशि राशि के स्वामी है शनि, तो वह लोहा या नीलम धारण करें। meen राशि के राशि स्वामी है बृहस्पति, तो पुखराज धारण करें। तो यहाँ पे मैंने राशि के हिसाब से बता दिया। एक और है, जैसे कि आपकी वर्तमान में जो दशा चल रही है, चाहे आपकी राहु की चल रही है तो आप गोमेद धारण करें, चाहे आपके सूर्य ग्रह की दशा चल रही है तो आप माणिक्य धारण करें, चाहे आप मंगल ग्रह की दशा चल रही है तो मूँगा धारण करें। और एक और बात, अगर आपकी जन्म पत्रिका में जो ग्रह कमजोर है तो आप उस राशि का रत्न भी धारण कर सकते हो। जैसे कि आपके चंद्रमा कमजोर है तो आप मोती धारण करें, आपके मंगल ग्रह कमजोर है तो आप मूँगा धारण करें, आपके बुध ग्रह कमजोर है तो आप पन्ना धारण कर सकते हो। तो राशि जो जो आपकी ग्रह है, जो कमजोर ग्रह है, नीच राशि में बैठे हैं, तो आप उसका भी धारण कर सकते हो। यहाँ तो मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ पे आपको विशेष उपाय, अगर आपके पास धन नहीं है, आप नहीं पहनना चाहते हो, आपका आपको पसंद नहीं है जो ये चीज़ें, ठीक है, बहुत लोगों को कहता है हाथ में पसंद नहीं आता। अब बहुत लोगों के पास धन नहीं होता जो ये खरीद सकते हैं, ठीक है, उनके पास इतना धन नहीं है जो यहाँ रतन खरीद सकते हैं। तो आप आपको यहाँ रतन पहनोगे तो आपको सौ प्रतिशत में दस परसेंट ही आपको लाभ प्राप्त होगा। पर अगर आप यहाँ उपाय करेंगे मेरे हिसाब से, ठीक है, आप मेरे हिसाब से यहाँ उपाय करेंगे तो आपको सौ परसेंट में से अस्सी परसेंट आपको लाभ प्राप्त होगा, क्योंकि कर्म ही पूजा है। हम अंगूठी पहन लेंगे सभी रत्नों की और हम सोचेंगे कि हमारे पास धन आएगा, हमारे पास सुख आएगा, हमारे पास सब कुछ आएगा, तो ऐसा नहीं होता। कर्म ही फल देता है। तो आपके नए कर्म क्या करना है, अच्छे कर्म करने हैं, गरीबों की मदद करना है। मैंने ऊपर लिखा हुआ है, आप बोलोगे कि इसमें भी पैसा लगता है, तो गरीब इसमें धन नहीं लगेगा आपका। कोई गरीब जा रहा है उसके साथ मदद कर सकते हो, कोई खेत में मदद काम कर रहे हैं, वर्क कर रहे हैं तो उसमें आप मदद कर सकते हो, पशुओं की सेवा कर सकते हो, जल पिला सकते हो, चा, चारा लेके आप उन्हें खिला सकते हो, ठीक है। पक्षियों की पक्षियों की मदद कर सकते हो। कैसे? अब आपके आप बोलोगे इसमें भी धन लगेगा, तो जितना आप एक ना चावल थोड़ा सा चावल ले सकते हो, चावल से दे सकते हो उनको, ठीक है, पशु पक्षियों के लिए छत में थोड़ा आप कम भी खाओगे तभी चलेगा। दाना पानी रखे, पेड़ पौधों को जल चढ़ाए, प्रकृति ने आपको जल दे रखा है तो आप जल चढ़ाए पेड़ पौधों को भी, ठीक है, वो प्रकृति के अंग है, तो इसमें भी आपका धन नहीं लग रहा है, इस पर भी लाभ प्राप्त होगा, ठीक है। वहीं बात करेंगे माता पिताजी की सेवा करें तो ये भी बहुत अच्छा कार्य है, बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा आपको। और सूर्य चंद्रमा को जल चढ़ाए, ये भी प्रत्यक्ष देवता है। तो आप ये उपाय करेंगे तो आपके घर में सुख शांति धन आएगा। और आपको मैं ऐसे अगले वीडियो में जानकारी दूँगा कि आपके जो ये राशि है, राशि के हिसाब से आपको मैं ऐसे फ्री औषधि बताऊँगा जिसको धारण करने से ग्रह मजबूत होंगे। तो यहाँ वीडियो अच्छी लगे तो आपको आप लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब जरूर।